हेलो फ्रेंड्स, ये है हमारा homemade चॉकलेट सिरप, जो कि हमने सिर्फ तीन इंग्रेडिएंट से बनाया और आप देख सकते हैं ये कितना shiny और smooth बना है। इसमें हमने कोई कॉर्नफ्लोर नहीं मिलाया है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं इसे। इसके लिए मैंने हाफ कटोरी कोको पाउडर ले लिया है और एक कटोरी मैंने चीनी ले ली है। अब मैंने एक पैन में चीनी डाल ली है और जितनी चीनी थी उसका डबल हम पानी लेंगे, यानी दो कटोरी हम इसमें पानी मिलाएंगे और फ्लेम को हम मीडियम रखेंगे। वन एंड टू, ये दो कटोरी पानी मिला दिया। अब इसमें कोको पाउडर भी मिला लेंगे और अच्छे से इन सबको मिक्स कर लेंगे। इसमें कोई लम्स नहीं रहेंगे, ये अच्छे से मिक्स हो जाएंगे, तो घबराएं नहीं आप। और मीडियम फ्लेम रखें और इसमें एक उबाल आने देंगे पहले हम, बस इसको बीच बीच में चलाते रहें। तो ये देखिए उबाल आ गया है। इस वक्त हम इसमें one four table spoon butter डाल लेंगे। मैंने सॉल्टेड बटर डाला है और ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहे तो डालें। बटर डालने से इसमें अच्छी थिकनेस, स्मूथनेस और इसमें अच्छी शाइनिंग आ जाएगी। तो ये आप पे डिपेंड करता है, आपको पसंद हो तो डालें, नहीं तो ना डालें। तो अब हम इसको कोटिंग कंसिस्टेंसी आने तक अच्छे से पका लेंगे। तो ये देखिए ये गाढ़ा हो गया है और इसकी कंसिस्टेंसी भी अब चेक कर लेते हैं। स्पून के बैक साइड में चेक करेंगे हम। ये देखिए ये कोट हो रहा है अच्छे से। तो बस इस वक्त हम फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसको अब काउंटर टॉप पे ही हम चलाते हुए ठंडा करेंगे ताकि इस पे किसी तरह की कोई मलाई ना आए। और फ्रेंड्स, अगर आपको मेरे वीडियो पसंद आते हो तो आप प्लीज़ इनको लाइक ज़रूर करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और सब्सक्राइब भी करें ताकि मेरे नए नए वीडियो आपको देखने को मिलते रहें। तो ये देखिए ठंडा होने के बाद ये और गाढ़ा हो गया है और कंसिस्टेंसी भी आप देखिए कितनी smooth हो गई है और गाढ़ी हो गई है। ये अभी वाली कोटिंग कंसिस्टेंसी है और मैं आपको पहले वाली भी दिखाती हूँ, दोनों में फ़र्क आप देख सकते हैं। ये देखिए ये पहले वाली है और ये अभी वाली है। तो बस आप भी ऐसे आसानी से इसको घर पे बनाइए और आपको जिस recipe में पसंद हो, आइसक्रीम में, शेक में, वैसे इसको ट्राई कीजिए। और अब आप इसको कांच की बोतल में या प्लास्टिक की एयर टाइट बोतल में डाल के एक महीने तक फ्रिज में स्टोर कर सकते हैं। तो अब इससे हम फटाफट एक recipe बना भी लेते हैं। पहले मैं इसको ग्लास पे लगा के दिखाती हूँ कि ये कितना अच्छा कोट हो रहा है। बिल्कुल रनिंग कंसिस्टेंसी भी नहीं है इसकी, ये आप देख सकते हैं।
ये देखिए कितना अच्छे से कोट हुआ है ग्लास पे। तो फटाफट एक कोल्ड कॉफ़ी बना लेते हैं विथ chocolate. इसके लिए मैंने एक ग्लास चिल्ड मिल्क ले लिया है और इसमें मैं one teaspoon instant coffee powder डाल रही हूँ और मैं ये धागे वाली मिश्री का पाउडर ले रही हूँ। आप चाहें तो चीनी ले लें, जो अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले लें। और अब मैं इसमें ये तैयार chocolatesyrup डालूँगी, ये भी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल लें। इसकी स्मूथनेस देखिए आप, क्या शाइनिंग है इसकी। बस अब हम इसको चंक कर लेंगे। तो ये हमारी कोल्ड कॉफ़ी विद chocolate भी तैयार है।
अब इस पे भी हम chocolatesyrup को डेकोरेट कर लेंगे।
तो बस आप भी ऐसे आसानी से ये chocolatesyrup घर पे बनाइए और इसको एंजॉय कीजिए। Thank you.